Welcome. सो आज हम शुरुआत कर रहे हैं एक new series crash course for your upcoming JKSSB finance account assistant and other exam. Guys, इस कोर्स में हम जितने भी क्वेश्चंस लेंगे वो MCQ फॉर्मेट में लेंगे। चाहे आप FINANCE ACCOUNTS ASSISTANT exam की तैयारी कर रहे हो, चाहे FINANCE SUBINSPECTOREXAM की तैयारी कर रहे हो, या फिर आप किसी अदर एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, तो जितना भी जीएस सेक्शन का है हम उसको MCQ फॉर्मेट में करेंगे। सो MCQ फॉर्मेट से देखो आप डिफरेंट सोर्सेज से प्रिपेयर कर रहे हैं, आपने प्रिपेयर किया, now with this MCQ you can cross check your knowledge. तो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव, काफ़ी बेनिफिशियल रहने वाली है ये पूरी सीरीज़। तो आज हम कर रहे हैं इसकी शुरुआत। अगर आपको वीडियो ये पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सो डेट कि, अ, इस सीरीज़ को हम आगे कंटिन्यू रख पाएँ, because at the end we need your support. So आपको वीडियो को लाइक करना अगर आपको ये पसंद आई, एंड अगर आप चाहते हो कि इसी तरीके की सीरीज़ को हम कंटिन्यू रखें। पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा, हर एमसीक्यूज के पीडीएफ मिलेंगे। आपको क्या करना है, पीडीएफ के लिए आप हमारी ऐप को डाउनलोड करना है, NEXT EXAM IQ. लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करूंगा। स्टडी मटेरियल कॉलम में जाएंगे, वहाँ आपके लिए डिफरेंट कॉलम्स बनाए गए हैं, finance sub inspector and finance account assistant के दो सब हेडिंग्स हैं। तो आप अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग, अपने एग्जाम के अकॉर्डिंग आपको जो भी वीडियो प्रोवाइड किया जाएगा उसका पीडीएफ वहाँ पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा। So without wasting any further time, let's start this important video. तो देखो, जैसे मैंने आपको बताया, आप इस सीरीज़ को आप अपना टेस्ट ही मानिए, तो आप आंसर्स खुद बताइए, इनके आंसर्स मैं शेयर करूंगा। आप अपने answers at the end of the video comment कर सकते हो कि आउट ऑफ 35 प्लस क्वेश्चंस रहने वाले हैं इंपॉर्टेंट TOURIST DESTINATIONS पे, तो आप बता सकते हो कि आपने कितने आंसर किए। फर्स्ट क्वेश्चन है, who build famous Mubarak Mandi complex. तो किसके द्वारा बनाया गया ये आपने बताना है। This is the first question for you. So I hope आप लोग इसका आंसर कर सकते हो, सभी स्टूडेंट्स इसका आंसर कर सकते हैं। Exactly correct answer for this question is option number D, Dhruvdev. राजा ध्रुवदेव द्वारा बनाया गया था मुबारक मंडी कॉम्प्लेक्स। आगे बढ़ते हैं। Amar Mahal, Amar Singh palace was built by which of the following architect design. तो कौन से डिजाइन से बनाया गया था ये आपने बताना है। This is the second question. Exactly correct answer for this question is option number B, option number A, French architecture is the correct answer for this question. याद रखिएगा option number A. Okay and guys देखो, एक और इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, आप लोग प्रिपेयर कर रहे हो खुद को अपनी प्रिपरेशन चेक करने के लिए, आपके लिए मॉक मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड किए जा रहे हैं। राइट now आप हमारी ऐप पे जाएंगे, स्टोर कॉलम में जाएंगे, FINANCE ACCOUNTS ASSISTANT के लिए आपके लिए 5 मॉक अवेलेबल है। 149 रुपीज़ का एक छोटा सा अमाउंट रखा गया है। इसमें अब आपको ध्यान से सुनिए क्या क्या चीज़ें प्रोवाइड की जाएंगी। ओके, मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने FINANCE SUBINSPECTOREXAM अप्लाई किया एंड FINANCE ACCOUNTS ASSISTANT ने भी अपने अप्लाई किया। सो दोनों के 5-5 मॉक मिलेंगे आपको। 149 रुपीज़ का छोटा सा अमाउंट रखा गया है, तो 5 मॉक आपको फाइनेंस के मिलेंगे, 5 आपको FINANCE SUBINSPECTOR के मिलेंगे। ओके, हो गए वो 10 मॉक प्लस, अब देखो यहाँ 50 लिखा गया है। इससे पहले देखो प्रीवियसली एग्जाम्स कुछ हुए थे JKSSB के, उसके लिए हमने मॉक टेस्ट आपके लिए बनाए थे।
नाउ इसी छोटे से अमाउंट में वो 50 मॉक टेस्ट भी आपको मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ, जिसमें 10 फुल मॉक रहेंगे। आप उससे क्या करेंगे, देखो उससे आपको बेनिफिट ये होगा कि जितने भी जे एंड के जम्मू एंड कश्मीर की knowledge, general knowledge with special reference to J and K and other section जैसे रीजनिंग होगी, मैथमेटिक्स होगी, बेसिक जो आपके एग्जाम थे, तो वो भी मैं एक कॉलम बनाऊंगा जिसमें आपको 50 मॉक टेस्ट का एक अलग कॉलम मिलेगा। ये सारा अमाउंट आपको, ये सारे मॉक्स आपको 149 रुपीज़ में मिलने वाले, तो अराउंड आपको 60 प्लस मॉक्स मिलेंगे। सो डेट कि आप प्रीवियस जो भी मॉक्स थे हमारे अवेलेबल हो, हमारे पास तो पड़े हुए हैं, हमारे तो किसी काम के नहीं, आपके किसी काम आ जाए तो वो उससे बेटर क्या हो सकता है, तो इसीलिए वो भी आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। सो इन 50 मॉक्स में भी अराउंड 3000 प्लस क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। So I think this is a really good deal for you. Okay, तो इससे होगा कि आप लोग प्रीवियस एग्जाम्स में जो भी हुए हैं, प्रीवियस एग्जामिनेशन बेस्ड पे जो भी हमने अब मॉक्स वगैरह बनाए उन्हें भी अटैम्प्ट कर सकते हो, तो उससे आपका रिवीजन होगा। तो आपने करना है कि हमारी ऐप को डाउनलोड करना है, NEXT EXAM IQ, link description में, स्टोर कॉलम में अभी आपको FINANCE ACCOUNTS ASSISTANT के मॉक मिल जाएंगे, फाइनेंस सब इंस्पेक्टर के मॉक भी 5 मॉक टेस्ट वो भी आपको जल्द प्रोवाइड किए जाएंगे। एंड बाकी जो अदर जो रिवीजन के लिए 50 मॉक्स हैं वो आपको अवेलेबल हैं राइट now, वो आप जाके अटैम्प्ट कर सकते हो। Okay, so I hope clear है। किसी को कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट कर दीजिए, तो उसकी जो भी आपकी कन्फ्यूजन है हमें सॉर्ट आउट कर देंगे। अब आगे बढ़ते हैं, अब टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। Which of the following fort witness the coronation of Maharaja Gulab Singh, यानी कि जब उनको राजा बनाया गया था तो कौन से फोर्ट ने ये चीज़ें विटनेस की थी, कहाँ पे हुआ था ये सब कुछ जब महाराजा गुलाब सिंह को महाराजा बनाया गया था। So correct answer for this question is Akhnoor fort. Maharaja Gulab Singh आप लोग जानते हो हमारे फर्स्ट महाराजा। ओके, आगे बढ़ते हैं। Which of the following town is known as mini Kashmir, तो कौन से टाउन को हम मिनी कश्मीर बोलते हैं? ओके, ये भद्रवा ही है एंड कई जगह आपको पुंछ भी मिलेगा, but appropriate answer is Bhaderwah. Okay, which city is, uh, which city of Jammu and Kashmir also known as Venice of East? Srinagar is the correct answer. The oldest and the biggest masjid of Kashmir district कौन सी है ये आपने बताना है। सुल्तान सिकंदर द्वारा इसे बनाया गया था। सो Jama Masjid. Okay, the last residence of Dogra was, Dogra king थे, इनका लास्ट रहने का रेसिडेंस कहाँ पे था ये आपने ये पूछ रहा आपसे, तो ये है जी हमारा अमर सिंह पैलेस। आगे बढ़ते हैं। Which of the following is the Asia's only heli skiing resort, ये कहाँ मिलेगा आपको? This is located in Gulmarg. Okay, Betaab, Aru and Baisaran valley is located in, ये कहाँ पे है, ये वैली कहाँ पे मिलेंगी आपको? बेताब वैली, अरू वैली, ये मिलेंगी आपको पहलगाम में। Okay, which of the following is a gateway of famous wildlife sanctuary of Dachigam National Park?
So correct answer for this question is Harwan garden. Purmandal temple ये कहाँ पे है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, ये आपसे पूछ रहा है। ओके, परमंडल टेम्पल आपको मिलेगा सांबा डिस्ट्रिक्ट के अंदर। आगे बढ़ते हैं। Peer Mitha is a famous monument located in Jammu district, is dedicated to which saint? तो किसे डेडिकेट किया ये पीर मिठा, ये आपने बताना है, जो जम्मू में आपको मिलेगी। Sayyid Qutub Alam is the correct answer for this question. आगे बढ़ते हैं। Ghumat is located at Jammu, main city में आपको पता है Ghumat has a famous monument is dedicated to which saint? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Roshan Shah Wali is the correct answer for this question, याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। The Ranbireshwar temple is also the famous tourist spot of Jammu and Kashmir, जो मेन आपको परेड में मिलेगा। It has around 1.25 lakh bonafide lingams. तो आपको बताना है कि ये जो बोनीफाइड छोटे छोटे लिंगम्स हैं ये कौन सी रिवर से यहाँ लाए गए हैं, ये आपने बताना है। सो, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है एंड ये लाए गए हैं from this river, that is Narmada river. Very important question. आगे बढ़ते हैं। Which famous festival is celebrated at the bank of river Jhelum? Correct answer for this question is Vyas Dhruv is the correct answer for this question. Okay, Kanchot festival भी सेलिब्रेट किया जाता है जम्मू एंड कश्मीर में, आप लोगों को पता है। ओके, वो आपने याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। Which of the following is famous Neolithic site located in Kashmir? I hope आप लोग आंसर्स खुद कर रहे हो इसके। Option number C is the Burzahom is the correct answer for this question. मैंने आपको जैसे स्टार्टिंग में बताई आपका टेस्ट है। ओके, तो आपको एज ए टेस्ट लेना है इस वीडियो को। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, Bangus valley is located in which district of Jammu and Kashmir? So ये वैली आपको मिलेगी इन डिस्ट्रिक्ट कुपवाड़ा। आगे बढ़ते हैं। Which of the following district constitute the famous Lidder valley? Anantnag is the correct answer. Which district of Jammu and Kashmir is also known as the city of sands? This is a district from, this is my district, that is district Poonch. Who built the famous Poonch Fort? तो पुंछ का जो किला है वो किसके द्वारा बनाया गया, ये पूछ रहा आपसे। तो ये पुंछ का जो किला है हमारा किला पुंछ का, इसको बनाया है अब्दुल अब्दुल रजाक खान ने। ओके, आगे बढ़ते हैं। The famous Buddha Amarnath shrine जो आपको पुंछ में मिलती है, ठीक है, आप पुंछ से अराउंड 15 से 20 किलोमीटर आपको ये यात्रा मिलती है। तो ये कौन सी नदी के किनारे है, ये आपने बताना है। The river is Pulast river.
Next question is, Sudh Mahadev is located in which district of Jammu and Kashmir? Correct answer for this question is district Udhampur. And you know, uh, this year in Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana, district Udhampur has topped. सबसे ज़्यादा रोड्स का काम उधमपुर में ही हुआ है, सबसे बेटर काम। Who was the founder of Dogra script? So the founder of this Dogra script was Shaktikaran. देखो ये कुछ बेसिक्स ही हैं, आप लोगों को आते ही होंगे, बट आपको अपने, क्योंकि ये लॉकडाउन की वजह से ना, तो काफ़ी लोगों को लाइक बिल्कुल एक आप छोड़ ही दिया है सबने, तो इस वजह से खुद को रिफ्रेश करना, रिमाइंड करना, सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। Danidar fort of Rajouri was constructed by which king? किस किंग द्वारा बनाया गया था? अगर आप रिवाइज नहीं करेंगे तो छोटी-छोटी चीज़ें आप भूल जाएंगे। ओके, इसलिए किसी चीज़ को छोटा नहीं समझना, यानी कि ईजी नहीं समझना। तो Mian Hathu is the correct answer. Bhimgarh fort which is located at district Reasi it was constructed by, तो ये किसके द्वारा बनाया गया था ये आपने बताना है। डिस्ट्रिक्ट रियासी का जो फोर्ट है Bhimgarh fort. Correct answer is option number C, Maharaja Rishipal Rana. Okay, आगे बढ़ते हैं। Which temple of Jammu and Kashmir is also known as रुपए वाला मंदिर? रुपया वाला मंदिर basically. So this is Panchvaktra temple. ये भी आपको डिस्ट्रिक्ट जम्मू में ही मिलेगा। मैं next one is which of the following is believed to be the north most point of Harappan culture? So this is Manda. Which of the following is the largest Mughal garden of Kashmir? देखो अब इसमें कंफ्यूज नहीं होना, जनरली JKSSB बुक्स को प्रेफर करेंगे तो हमें शालीमार बाग ही मिलता है, एंड, uh, एग्जाम में आया तो आपको शालीमार बाग ही कंसिडर करना है। ओके, आगे बढ़ते हैं। Sukrala Mata the famous Hindu temple was constructed by which of the following king? तो किसके द्वारा ये बनाया गया था ये आपने बताना है। सुकराला माता का टेम्पल किसके द्वारा बनाया गया? राजा मंदो सिंह इसके, इनके द्वारा इनके, इस सुकराला टेम्पल है जो हमारा, इसे बनाया गया था। Who was the founder of famous town of Vijaypur? So founder of this Vijaypur town is Bijdev. Okay, Dal Lake in Kashmir is famous for its shikara. Recently, shikara race has been organized by Indian Army on Dal Lake. इसे ऑर्गेनाइज करवाया जाता है हर साल। तो आपको बताना है कि what was the name of first shikara of Dal Lake. So the name of first shikara of Dal Lake was Kashmir Princess.
Raghunath Ji temple was built by, so this was built by Maharaja Gulab Singh. Okay, बाद में इनके बेटे रणबीर सिंह ने इसको रेनोवेट किया था, बाकी जो भी रिमेनिंग काम था वो रणबीर सिंह द्वारा करवाया गया था। एंड अगर आपको इस तरीके से ऑप्शन मिले तो you have to mark the correct answer as Gulab Singh. Okay, पहले इसी तरीके से पूछा जाएगा अगर पूछा गया तो। हालांकि इस तरीके का क्वेश्चन मुझे नहीं लगता कि इतना सिंपल कभी आपसे पूछेगा, बट स्टिल, uh, ये याद रखना आपने। Which monastery is the biggest and the richest monastery of Ladakh region? अब इसमें लद्दाख भी आ गया, थोड़ा सा कर लो। Hemis monastery and Hemis national park आप लोग जानते हो इंडिया का सबसे largest national park which is situated in Ladakh. Okay, Thannamandi is located in, Thannamandi कहाँ मिलेगा आपको ये? तो ये थन्ना मंडी आपको रजौरी में मिलेगा। Hazratbal shrine is located in, Hazratbal मस्जिद कहाँ पे मिलेगा ये? This is a shrine which is dome shaped Srinagar में। Balidan Stambh was constructed in which year? तो कौन सी साल में इसे बनाया गया था? सो दिस वाज कंस्ट्रक्टेड, ये बागे बहु टेम्पल के पास आपको मिलेगा बलिदान स्तंभ, एंड ये बना था 2008 में, 2008 में। Okay, the largest tulip garden is located in, तो सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन है जो हमारे इंडिया का, वो आपको मिलेगा श्रीनगर में। अब ये पूछ रहा है कि Jama Masjid in Srinagar was built in 1400 AD by, तो किसके द्वारा बनाई गई थी? सुल्तान सिकंदर द्वारा। Okay, so guys with this हमने इंपॉर्टेंट TOURIST DESTINATIONS के जितने क्वेश्चंस बन सकते थे आ, मैंने कवर किए। बाकी आपको देखो मैं आपको पूरा प्रोसेस बता ही चुका हूँ। मैं एक चीज़ और ज़रूर यहाँ से सभी स्टूडेंट से रिकमेंड करूँगा, देखो बीइंग ए फ्रेंड, आप मुझे टीचर माने या फ्रेंड माने, मैं एक चीज़ ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगा कि आप किसी चीज़ पे हंड्रेड परसेंट डिपेंडेंट मत रहिए। Okay, so this is the suggestion. देखो मैंने जैसे ये बोला कि आपको बस आप इतने ही कर लो तो this is sufficient for you. देखो CURRENT AFFAIRS सेक्शन में आपको ये चीज़ बोल सकता हूँ, एश्योरेंस दे सकता हूँ कि मैंने जब सारे करवा दिए तो वो उतना ही है। जैसे मैं एक मंथ के करवा रहा हूँ या जे एंड के के करवा रहा हूँ तो उतना ही करें, बट इसमें काफ़ी ज़्यादा लाइक डाइवर्सिटी होती है इन चीज़ों में। एग्जामिनर कैसे क्वेश्चन मोल्ड करके पूछ दे तो वो उस चीज़ को हमें उस चीज़ के लिए रेडी रहना है। तो उससे क्या वो हम कैसे कर सकते हैं खुद को, हमें देखो डिफरेंट सोर्सेज से तो आप प्रिपेयर करिए, वो आप जहाँ से आपको बेटर लगता है आप प्रिपेयर कीजिए, बट MCQ फॉर्मेट इस तरह से अटैम्प्ट कीजिए। बाकी जो मैंने आपके लिए मॉक बनाए, देखो जो आपको 50 मॉक्स मिलेंगे उसमें तो आप लगा लीजिए अराउंड 3000 प्लस क्वेश्चंस आपके कवर होने ही वाले हैं। ओके, तो उसमें भी इस तरीके के क्वेश्चंस आ सकते हैं, उसमें भी आपको TOURIST DESTINATIONS के क्वेश्चन मिलेंगे, MCQ में भी मिलेंगे, आपके अपने एग्जाम जो finance sub inspector and finance अकाउंट असिस्टेंट, उसमें भी मिलेंगे। तो मतलब द पॉइंट इज़ कि आपको डिफरेंट चीज़ों से ही पढ़ना पड़ेगा, यानी कि एग्जाम आप एक चीज़ पे बिल्कुल आप रिलाई मत कीजिए। तो मैं आपसे यही सजेस्ट करूँगा, ये सीरीज़ को तो आप CRASH COURSE को पूरा फॉलो कीजिए, बाकी मॉक टेस्ट आप देखते रहिए, उसमें जहाँ से क्वेश्चन आपको, जो क्वेश्चन आपको दिखता है कि हाँ ये क्वेश्चन आपको याद रखने वाला है, तो उसको आप नोट डाउन कर लीजिए। तो यही आपको स्ट्रेटजी फॉलो करनी है, आपको डिफरेंट सोर्सेज, अब मॉक टेस्ट आप चाहे मेरे दो या कहीं और से दो, बट आपको देने हर कोई mock test if you are serious about your exam preparation. So this is the suggestion जो मैं आपको दूंगा। बाकी आप लोग, बाकी हर हर टॉपिक को हम इस तरीके से करेंगे। इसके बाद बाकी हमें जैसे रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट हो गया, जियोग्राफी हो गई, हिस्ट्री हो गई, तो मैं MCQ फॉर्मेट में आपके साथ ये सारे टॉपिक्स के MCQ शेयर करने वाला हूँ इस सीरीज़ में। तो अच्छा लगा वीडियो को तो लाइक करें, सो डैट कि मुझे भी पता चले कि हाँ आपको ये सीरीज़ पसंद आ रही है, सो सो डैट कि मैं बाकी वीडियोस को जल्दी से जल्दी बना पाऊँ। So guys thank you, best of luck, take care. मिलते हैं फिर कल या फिर जल्द ही न्यू क्वेश्चंस के साथ विद न्यू टॉपिक, MCQs लाऊंगा, जो भी लाऊंगा आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। Thank you, take care and daily current affairs का वीडियो तो आ ही रहा है, तो वो बने रहिए, उसमें भी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। Thank you, take care, see you soon.